हाथ हो या फूल धदक रहे बगावत के शूल जी हाँ, अमारुजाला की राकेश खंडूरी जी की ये हैडलाइन बेहर शानदार हाथ हो या फूल चुब रहे बगावत के शूल उत्राखंड की सियासत में आज बगावत की आज से सुलक्ती सुर्गियां ये संकेट दे रही है कि कॉंग्रेस और भाजपा दोनों के घर के भीतर कौरा मचा हुआ है पहले इतना समझ लीजिए कि राज्ये की सभी सत्तर सीटे और नामंकन हुए साथ सो पचास सत्तर सीट और साथ सो पचास नामंकन इस आकड़े को याद करिएगा क्योंकि ये आकड़ा मैं आगे इसका खुलासा करूंगा कि कितना महत्पून है क्यूं सत्तर सीटों पर साथ सो पचास नामंकन संकेट दे रहे हैं कि उत्राखंड की सियासत में इस बार बहुत कुछ घटने वाला है या फिर यू कहें कि इतिहास अपने आपको दोहराने वाला है इतिहास के पन्नों को भी पल्टेंगे और दिल्चस्फ किस्सों का भी जिकर करेंगे और सत्तर और साथ सो पचास यानि सत्तर सीट और साथ सो पचास नामंकन की कहानी में आगे आपको बताऊंगा लेकिन वगावत के शूल जिसका जिक्र आज अमार उजाला में राकेश खंडूरी जी ने किया है बेहश शांदार हेडलाइन के साथ उन वगावत की सुर्खियों को अब मैं पढ़ने जा रहा हूँ जरा ध्यान से समझेगा उत्राखंड की सियासत के लिहास से ये बहुत बड़ी खबर है और खबर इसलिए भी महत कून है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मसला कुमाउ से नहीं है गड़वाल से नहीं है मसला बीजेपी का नहीं है मसला कॉंग्रेस का भी नहीं है मसला सीधे तोर पर उन निर्दलियों का है जो इस वक्त ताल ठोक चुके हैं और दम ठोक रहे हैं कि इतिहास को दोहरा कर रहेंगे और दिल्चस्थ कहानी ये है कि इस बार सुर्खियां ये बता रही है कि जो परत्याशियों की फैरिस्थ है उसमें कुमाउ मंडल से अगर मैं जिक्र करूँ तो सबसे पहला नाम आता है रुद्रपूर से टिकेट कटने वाले बीजेपी के विवादित विधायक राजकुमा ठुकराल का ठुकराल निदलिये ताल ठोक चुके हैं और दम ठोक रहे हैं कि रुद्रपूर का रण एक बार फिर से वही जीतेंगे लेकिल हिंदुत के एजंडे पर जो उनका पूराना एजंडा है यानि कि बीजेपी के लिए रुद्रपूर में सबसे बड़ी चुनोती अब काला डुंगी आईए काला डुंगी में भाजपा सरकार में दरजाधारी गजराज बिष्ट आजाद प्रतियाशी के तौर पर नामंकन कर चुके हैं लालकुआट टिकेट कटने से नराज संध्या कॉंग्रेस से बगावत कर चुकी है यानि हरी चुरावत के खिलाफ संध्या ताल ठोकेंगी अगर मनालिया तो ठीक वरना फिर दिक्कत जरूर है इतना ही नहीं अगर बात नैनिताल सीट की करें तो हेम आरे बागी हो गई है बाजपा से ये बीजेपी का चहरा है और आम आदमी पार्टी से इन्होंने नामंकन किया है राम अगर सीट का मैं जिक्र करूँ तो कॉंग्रेस के संजे नेगी निर्दलिये परचा भर चुके हैं हरिद्वार सीटों का भी कुछ दिल्चस्प आकड़ा सामने आया जिसका मैं जिक्र करने जा रहा हूँ हरिद्वार जिले की विधान सबस सीटों पर गारे दावेदारी का जिक्र करें जिनकी दावेदारी खारिज हुई और बागी ताल ठोकने लगे यहां पर भी बीजेपी के लिए कम चुनोती नहीं है रुड़की से नितिन शर्मा है बीजेपी के इन्हों ने निर्दलिये ताल ठोकी अब पिरान कलियर टिकेट की उमीद तूटने पर जैभगवान बागी हो गए अब निर्दलिये ताल ठोक रहे हैं लगसर में कॉंग्रेस के बागी का मैं जिक्र कर रहा हूँ लगसर में क्या सिती है हाजी तसलीम अजाद पार्टी से नामंकन कर दिया और लगसर विदानसवासे बहाजपा के जो बीजेपी के बागी है अजेवर्मा वो राश्टवादी जन लोग पार्टी से परचा भर ये तमाम फहरिस्त आसन तुष्टों की है जिन्होंने नामंकन भर दिया है अब बचे बीजेपी और कॉंग्रेस के पास महद दो दिन अब दो दिन क्यूं अगर दो दिन में ये बगावत की आग शान्त हो गई तो फिर ठीक वरना फिर बीजेपी कॉंग्रेस दोनों के लिए गड़ गड़ाने वाला है कैसे वो आगे मैं जिक्र करूँगा लेकिन इतना समझिए कि 31 जनवरी नामंकन वापिस लेने की आखरी तारीक है यानि कुछी घंटों का खेल है और उसके बाद कहानी हो जाएगी दिल्चस्प मैं रुद्रपुर में जिक्र कर चुका हूँ ले भी अब बगावत करके अपना नामंकन भर चुके हैं कॉंग्रेस से जुड़े रहे जो पहले बीजेपी में थे अब कालडूंगी से जो जिनका मैंने जिक्र किया गलराज बिष्ट का और इसके साथ साथ रिशिकेश से भी एक बड़ी खबर है जहां पर शूरवीर सिंग स जो कॉंग्रेस से चेहरे हैं धनोल्टी से उनके लिए रहत की खबर है क्योंकि माना जाता है कि महावीर सिंग रांगण का एक अपना परभाव भी है काई शेत्र में और लालकुआ से संध्या का मैं जिक्र कर चुका हूँ लेकिन रामदगर से बड़ी खबर ये है कि कॉंग्रेस के भीमला लारे जो की अक्सर अपने तेवरों को लेकर विवादों में रहे बाहुना सरकार के वक्तियाद होगा आपको और पिरान कलियर से जैभगवान का जिक्र भी मैं कर चुका हूँ लेकिन अब मैं सतर और साथ सो पचास का भी जिक्र करूंगा जो आज अ आम आद्मी पार्टी ने और सक्तर पर कमोवेश लगा लिजे उत्राखंट क्रांती डलने उता रहे होंगे यह आकड़ा अभी मेरे को क्लियर नहीं है उत्राखंट क्रांती डल का लेकिन फिर भी सक्तर-गार लीकिन और कुल मिला कर लगा लिजे कि परतियाशी कुल जो 300 के आसपास होगे ज्यादा से ज्यादा में लगा दो लेकिन फिर ये 750 का आकड़ा कहां से आया नामंकन का यानी की आदे से ज्यादा पार्टी के सिंबल पर चुनाव ना लड़ने वाले चेहरे हैं जो की निर्दलिये हैं अब निर्दलियों की कहानी समझिए इतिहास के पन् जीत और हार के उत्रा खंड की सियासत में कई ऐसी सीटे हैं जहां पर 1502,00,00 2,00,00 3,000 से वोट हार और जीत का मारजन होता है यहां तक की नरेंदगर की सीट याद करिए जहां पर 3-4 वोट से सुबुध उन्याज चुनावस जीते और हारे तीन चार वोट से तो ऐसे में ये सोचिए कि इन निर्दलियों का खेल कितना बड़ा होगा जो पार्टी के सिंबल पर नई लड़र लेकिन पार्टी को कितना नुकसान पहुचा सकते हैं इसलिए बीजेपी और कॉंग्रेस इस वास से डरी हुई है कि अगर बगावत की आग नहीं बुझाई गई तो पार्टी के लिए दिक्तत होना तै है इतिहास का मैं जिक्र करूँ दो हजार बारा का वाक्यात करिए और दो हजार साथ का भी वाक्यात करिए दो हजार साथ से शुरू करता हूँ जब राजैंदर भंडारी निर्दलीय चुनाव जीते पार्टी से बगावत की और समर्थन किसको दिया खंडूरी सरकार को मंत्री भी बने यश्पाल बेनाम उस वक्त वो भी निर्दलिये चुना जीते थे उन्होंने भी खंडूरी सरकार को समर्थन दिया अब 2012 आईए चाहे वो दुरगापाल हो हरिश्चन दुरगापाल हो या फिर मंत्री पर साथ नेथानी हो या फिर इसके साथ सुरेंद राकेश हो ये एक PDF बना था याद होगा आपको PDF में साथ आठ विढाएकों का टोला था जिसे कहा जाता था कि अक्सर बौगणा सरकार को हरी श्रावास सरकार को ये ब्लैक मेल करते हैं ये उस वक्त भी जो है वो सरकार के साथ खड़े रहे और ये निर्दलिये थे अलग अलग विचार धारा के थे कोई BSP से था कोई UKD से था लेकिन अब इन्होंने अपना स्टिट सरकार में बनाय रखा जैसे प्रीतम सिंग एक लहर थी जहां पर उत्राखंड के इतिहास में जो आकड़े ना तो BJP ने अनुमान लगाया था ना कॉंग्रेस ने ना जंता ने कि इतनी बंपर सीटों के साथ BJP का कमल खिलेगा पहाड़ पर और हुआ और हकीकत यही है कि आज सिती यह हो गई है कि अगर यह बागी 2022 है यह 2017 नहीं है अब यह बागी जो की 300-300 के आसपा जिनकी संख्या होती है यह कमुवेश BJP और कॉंग्रेस दोनों से हैं खेल बनाएंगे और भिगाड़ेंगे भी रातों की नीन डुड़ी हुई है जनाब क दे रहा गणे अब चलते चलते मैं उस खबर का भी जिक्र कर लेता हूं जो आज काफी दिल्चस्प खबर जो कल भी पूरे उत्रा खंड में चाही रही वो थी डोई वाला विधानसबा सीट डोई वाला विधानसबा सीट जहां पर BJP के गले की फास बने अब सोचिए वो स सबसे अंतिम वक्त में कुछ ही घंटों पहले जब नामंकन दाखिल होना है तब चहरा घोशीत हुआ वो भी पीजेपी के घर में डोई वाला सीट पर जहां से तिरवेन सिंग रावत ने इंकार कर दिया था कि वो चुनाव नहीं लड़ना चाहते वो भी अंतिम वक्त में जब पैनल डिसाइड हो चुका था तै हो चुका था लेकिन मना कर दिया तिरवेन सिंग रावत ने कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे अंतिम समय में और ऐसे में सवाल ख़़ा हुआ था कि उनका उत्रादिकारी कौन होगा उसका उत्तर मिल गया क्योंकि बहारी अब ऐसी स्थिती में टै करना पार्टी के लिए जरूरी था कि तिरवेन सिंग रावत की पसंद क्या है तिरवेन सिंग रावत ने अपने चहीते ब्रिज भूशन गैरोला को चुनावी रण में उतार दिया जो ठाकुर और ब्रहमन वाला आरोप अक्सर लगता था तिरवे पासत डोईवाला की उन्हें सौपती लेकिन डोईवाला का सीन इसवार आसान नहीं है इसवार खेल दिल्चस्प है क्योंकि कॉंग्रेस ने भी युवा चेहरे पर दाव लगा है तो ये थे सियासी किस्से जो अकबारों की सुर्कियों में च्छाय रहे यानि कुल मिलाकर कि हाथ हो या फूल धजक रहे बगावत के शूल जो शांत करेगा वो जीत जाएगा चुनाओ लेकिन इस बार 2017 नहीं जनाब 2022 है देखिए इस बार एतिहासिक ये आकड़े बता रहे हैं जिसका 70 और 750 का मैंने जिक्र किया नामंकन वापिस ले लेंगे 50 या 100 लेकिन फिर भी गणिज बनेगा और बिगड़ेगा यानि चौकाने वाले फैसले और निड़ने जो जनता देगी वो लगता हुआ दिखाई दे रहा है कुछ भी हो सकता है इस बार नमस्कार जहिंद जभारत जया उत्रखन